बिहार में महागटबंदन की सरकार बनने के बाद आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रश्याद यादव पहली बार पटना आ रहे हैं जी हाँ लालू यादव कल यानी 15 आउगस्त को पटना लोटेंगे वही कल मंत्री मंडल के विस्तार को लेकर मंत्रियों के नाम का भी खुलासा हो सकता है लालू यादव का पटना आना काफी खास माना जा रहा है इसको लेकर लालू परिवार के साथ साथ पार्टी के कई निताओं और समर्थकों में जम कर उच्छा देखा जा रहा है लालू यादव पटना आकर नितीज काबिनेट के विस्तार समारों में भी सामिल होंगे लालू के पटना पहुँचने के बाद यानी सुल आउगस्त को सरकार के मंत्री मंडल का पहला विस्तार किया जाएगा बिहार के सत्ता परिवर्तन में लालू यादो की एहम भूमिका बताई जा रही है भले ही वो अपने बिमारी के कारण दिल्ली चले गए थे या राजनिती में एक्टिफ नहीं दिख रहे थे लेकिन उन्होंने नई सरकार की जमीन तयार करने में मुख भूमिका निबाई है आपको बता दे कि लालू पिशाद यादो पिछले दिनों पर्टना के आवास में सीडियों से गिर गय थे इस दोरान उनके कमर और कंधे में चोट आ गई थी जिसके बाद उन्हें पारस अस्पताल में भरती कराया गया था इसके बाद भी उनकी तबियत में उतार चड़ाओ जारी थी इसके बाद लालू को दिल्ली ले जाया गया था लेकिन कल फिर से लालू यादो पटना लोट रहे हैं और तमाम जितने भी राष्ट्री जनता दल के समर्तक हैं पार्टी के नेता हैं सभी में एक अलग तरह का उत्सा देखने को मिल रहा है साथी साथ ये भी बताय जा रहा है कल यानि 15 आउगस्ट को जब लालू पटना आएंगे और कल के ही दिन मंत्री मंडल विस्तार को लेकर मंत्रियों के नाम का भी खुलासा हो सकता है और लालू प्रशाद यादो पटना आकर नितीज काबिनेट के विस्तार समरों में भी सामिल होने वाले हैं तो लाइव बशाद्यादों कल पटना आ रहे हैं 15 आउगस्ट को पटना आ रहे हैं और 16 आउगस्ट को जो है सरकार के मंत्री मंडल का पहला विस्तार भी किया जाएगा लाइव भिहाग यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें